पर्यावरण अध्ययन कक्षा तीन, पाठ एक, हमारे अपने। नमस्कार बच्चों, इस वीडियो में आप अपने परिवार एवं परिवार के रिश्ते नाते के बारे में जानेंगे तथा जिन लोगों के साथ आप रहते हैं उनसे पारस्परिक संबंध को समझ पाएँगे। बच्चों, जरा सोचिए, आप स्कूल के बाद या बाहर खेल खेलने के बाद अपने घर लौटते हैं या अपने पड़ोसी के घर? अपने घर ना, पर क्यों? जी हाँ, क्योंकि आपके घर पर आपके माता-पिता, आपके भाई-बहन रहते हैं और यह होता है आपका परिवार, यानी परिवार वह है जहाँ माता-पिता अपने बच्चों के साथ रहते हैं। चलिए बच्चों, परिवार की और जानकारी के लिए आपको ले चलते हैं फिंगर पपेट के पास। और जया मैम आपको इन फिंगर पपेट से पहले रमेश के परिवार से मिला रही हैं और इसके बाद रमेश के मम्मी के फैमिली से मिलेंगे और फिर रमेश के पापा के फैमिली से मिलेंगे। हेलो बच्चों, आज मैं आपके सामने उपस्थित हूँ फिंगर पपेट के साथ। ये है रमेश और चलिए मिलते हैं हम रमेश के परिवार से। ये है रमेश के पापा, ये है रमेश की ममा, मम्मी, ये है रमेश की दीदी और ये है रमेश का छोटा भाई। चलिए अब हम लोग एक राइम करते हैं। पापा फिंगर पापा फिंगर कहाँ हो, यहाँ हूँ यहाँ हूँ पापा मैं हूँ। मम्मी फिंगर मम्मी फिंगर कहाँ हो, यहाँ हूँ यहाँ हूँ मम्मी मैं हूँ। दीदी फिंगर दीदी फिंगर कहाँ हो, यहाँ हूँ यहाँ हूँ दीदी मैं हूँ। छोटे भाई छोटे भाई कहाँ हो, यहाँ हूँ यहाँ हूँ छोटा भाई हूँ। तो अभी हम रमेश के पापा, मम्मी, दीदी और छोटे भाई से मुलाकात की। वाव, तो अब मिलते हैं हम रमेश की मम्मी के परिवार से, रमेश की मम्मी के फैमिली से। ये है रमेश के नाना जी, ये है रमेश की नानी, ये है रमेश के मामा और ये रही रमेश की मौसी। तो ये राइम को हम रिपीट करें।
मम्मी के पापा, मम्मी के पापा कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, नाना मैं हूँ। मम्मी की मम्मी मम्मी की मम्मी कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, नानी मैं हूँ। मम्मी के भाई, मम्मी के भाई कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, मामा मैं हूँ। मम्मी की बहन, मम्मी की बहन कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, मौसी मैं हूँ। तो ये रहे रमेश की मम्मी की फैमिली। मम्मी, रमेश की जो मम्मी हुई, उनके पापा को हम कहते हैं नाना, और मम्मी की जो मम्मी होती है, उन्हें हम कहते हैं नानी, और मम्मी के जो भाई होते हैं, वे हमारे होते हैं मामा, और मम्मी की जो बहन होती है, वे होती है हमारी मौसी। तो बच्चों, अब हम मिलते हैं रमेश के पापा की फैमिली से। ये है रमेश के दादाजी, ये है रमेश की दादी माँ, ये है रमेश के चाचा जी, और ये रही रमेश की बुआ। तो राइम के साथ एक बार हम करें, चलिए। पापा के पापा, पापा के पापा कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, दादा मैं हूँ। पापा की मम्मी, पापा की मम्मी कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, दादी मैं हूँ। पापा के भाई, पापा के भाई कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, चाचा मैं हूँ। पापा की बहन, पापा की बहन कहाँ हो? यहाँ हूँ यहाँ हूँ, बुआ मैं हूँ। वाह तो हमने इसके ज़रिए, इस फिंगर पपेट के ज़रिए रमेश के पापा के सदस्यों के बारे में जाना। तो पापा के पापा को हम कहते हैं दादाजी, पापा की मम्मी को हम कहते हैं दादी माँ, पापा के भाई हमारे होते हैं चाचा जी, और पापा की बहन होती है हमारी बुआ।
चलिए, अब मुझे लगता है आप इन प्रश्नों का उत्तर दे पाएँगे। माँ के पापा आपके कौन हुए? माँ की माँ को आप क्या कहते हैं? माँ के भाई से आपका क्या रिश्ता हुआ? और माँ की बहन आपकी कौन हुई? इसी प्रकार पिता के पिता आपके कौन हैं? पिता की माँ आपकी कौन है? पिता के भाई को आप क्या कहेंगे? और पिता की बहन आपकी कौन हुई? चलिए अब पाठ में रीता और राजू के परिवार से मिलते हैं। आप चित्र में देख रहे हैं, सीता और राजू दोनों अपने अपने दोस्तों के साथ घर के आंगन में खेल रहे हैं। माँ अंदर से आवाज़ लगा रही है, सीता ओ सीता, राजू ओ राजू, जल्दी घर आओ, नाश्ता करने का समय जो हो गया है। वहीं आप देख पा रहे हैं, दादाजी पौधों में पानी डाल रहे हैं, दादी चावल चुनने में लगी है और पिताजी साइकिल लेकर बाजार जा रहे हैं। तो बच्चों, अभी हमने सीता और राजू के परिवार को देखा। इनके परिवार में कुल छह सदस्य यानी फैमिली मेंबर्स हैं। माता पिता, दादा दादी और दो बच्चे। और बच्चों का नाम क्या है? सीता और राजू। अच्छा बच्चों, आपको परिवार में बताना है कि कौन-कौन से लोग आपके साथ रह रहे हैं। तो आपके परिवार की एक सूची आपको बनानी है। परिवार में लोग मिलजुल कर रहते हैं, अपने आयु और सामर्थ्य के अनुसार काम करते हैं। चलिए मिलते हैं माँ से। माँ घर के सारे काम करती है, खाना पकाती है, खाना परोसती है। यदि कोई सदस्य बीमार पड़ जाए तो उनका ख्याल भी रखती हैं, आपको तैयार करके स्कूल भेजती हैं। पिताजी, घर के बाहर का लगभग सभी काम हमारे पिताजी करते हैं। नौकरी करके पैसा कमाते हैं और इन पैसों से अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। दादा और दादी बूढ़े होने के कारण ये अपने काम करने में असमर्थ होते हैं। जैसा कि आपने देखा, सीता और राजू के दादा और दादी जी छोटे मोटे काम में मदद करते हैं। जैसे सीता की दादी क्या कर रही थी? अनाज चुन रही थी और दादाजी पौधों में पानी डाल रहे थे। आप देखते होंगे कि बहुत बार आपके दादा दादी आपको कहानियाँ सुनाते हैं। बेटा, आपको उनके साथ समय बिताना चाहिए, उनका ख्याल रखना चाहिए और अच्छी-अच्छी बातें सीखनी चाहिए। इसी प्रकार घर में आप बच्चों को भी देखते हैं। घर के बच्चे भी छोटे-छोटे काम में अपने माता-पिता, दादा-दादी का हाथ बटा सकते हैं। बच्चों, परिवार में माता-पिता आपके बुनियादी ज़रूरतों का ख्याल रखते हैं, जैसे भोजन, कपड़ा और शिक्षा। परिवार में प्रत्येक सदस्य एक दूसरे के सुख दुख का ख्याल रखते हैं, मिलजुल कर रहते हैं। परिवार से हम जो भी सीखते हैं वही हमें जीवन में आगे बढ़ने में सहायक होती है। बड़ों से हम ईमानदारी, दया, मदद करने के गुण सीखते हैं। तो बच्चों, अभी हमने इस वीडियो में पहले फिंगर पपेट से परिवार और रिश्ते नातों को समझा। साथ ही हमने परिवार के सदस्य एक साथ कैसे रहते हैं और कौन-कौन से काम करते हैं यह भी जाना।